हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज मोली उदास है, इसकी तबीयत थोड़ी अच्छी नहीं है। मिक्कू तो बहुत मस्त रहता है हमेशा। मोली बहुत प्यारी है देखिए वैसे, लेकिन खाना खिलाने में इसको मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ती है। आज मेरे कॉलेज का वर्क था बहुत सारा, तो मैं नीचे से डेढ़ बजे के करीब ऊपर आई और देखा तो मोली ने अपनी जो दूध रोटी थी गली हुई वो खाई ही नहीं। तो मैंने इसके लिए ये सेरेलेक बनाया और इसको देखिए किस तरह से खिला रही हूँ। ये चम्मच से मुझे देखिए चटा चटा कर इसको खिलाना पड़ रहा है। ये चम्मच से खाना कम ही पसंद करती है, लेकिन जब भूल जाती है तो फिर मैं इसको चम्मच से खिला देती हूँ। ये देखिए अब ये भूल गई कि ये मम्मी चटा रही थी मुझे, तो खाने लगी है, लेकिन फिर जैसे इसको याद आएगा ये देखिए फिर मुझे इसको ऐसे खिलाना पड़ता है। कभी-कभी तो दोस्तों मुझे इसको पलंग के नीचे घुसकर खिलाना पड़ता है, क्योंकि ये वहाँ से निकलती ही नहीं है, तो मुझे भी वहीं घुस के और इसको खिलाना पड़ता है। काफ़ी मेहनत लगती है डॉगी को पालने में, इनको दोनों टाइम घुमाने जाना पड़ता है और, और खाना खिलाने में बहुत मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि ये लोग दो दो तीन तीन दिन तक भूखे रह जाते हैं, इनको पता नहीं चलता खाने का। और ये जो डॉग, ये जो डॉगी है अल्सेशियन जो स्पिट्ज ब्रीड का है, ये थोड़े ज़्यादा ही नखरे करते हैं खाना खाने में। ये देखिए मुझे इसको फिर वापस से इस तरह से ही खिलाना पड़ रहा है। कभी-कभी तो आ, मुझे बहुत गुस्सा भी आता है, लेकिन मोली इतनी प्यारी है कि मैं इसको खाना खिलाए बगैर कभी सो ही नहीं सकती। अब चाहे रात के दो बज रहे हों, पर मैं इसको खाना खिलाकर सारा काम करके तभी सोऊंगी। ये देखिए किस तरह से ज़बरदस्ती करके प्यार से भी खिलाना पड़ता है, प्यार से खिलाओ तो खा लेते हैं वैसे ये। <laughs> किस तरह से देखिए अब ये अपना खाना ख़त्म कर रही है। और मिक्कू, मिक्कू तो मस्त है, वो कुछ भी खाता रहता है। वो अपना खाना ख़त्म करने के बाद उसको कुछ कुछ कुतरने के लिए चाहिए। वो कागज़ भी कुतरता है, लकड़ी कुतरता है और उसको इस सब चीज़ों में बहुत मज़ा आता है। तो मोली को अब बस ये थोड़ी बहुत देर में खाना ख़त्म कर लेगी। आज के दिन हमारे गेट भी खुले ही रहे थे दो बजे तक, ऐसा लगता अब ख़त्म हुआ इसका खाना। देखिए ये देखिए अब मोली बहुत नखरे कर रही है आज, पानी पीने में भी नखरे करेगी। देखो वैसे तो ये जाके पी लेती है, इसका जो रखा है वो रेड कलर का डब्बा, उसमें पानी भरा रहता है, लेकिन आज देखना दोस्तों ये कितने नखरे करेगी, पानी भी नहीं पिएगी। मिक्कू भी आ गया है, अपना खाना वाना देख रहा है, क्या है मेरे लिए, कुछ है कि नहीं है। और ये देखिए तो मैं बता रही थी रात के दो बजे हमारे यहाँ ऐसा लग रहा था जैसे दोपहर के दो बज रहे हों। और ये गेट भी हमारे दोपहर रात के दो बजे ही लगे थे।
देखिए, अब मैं इसके लिए पानी रख रही हूँ, तब जाकर तो ये पानी पिएगी। ये देखिए, मोली ने पानी पीना शुरू कर दिया है। वेरी गुड मोली। अब इसका काम ख़त्म हो गया, मुझे भी शांति मिली है। और मिक्कू मिक्कू देखो कुछ कुछ ढूंढ रहा है, खाना ख़त्म कर रहा है अपना, उसके बाद उसे कुतरने के लिए कुछ चाहिए। अब मोली को मैंने हड्डी दे दी है, वो हड्डी चबाती है और पलंग पे जाके हड्डी चबाते चबाते सो जाती है। यदि इसकी इच्छा होती है तो हमारे पास आ जाती है, नहीं तो इसका जो पलंग है उस पर ही सो जाती है। ये देखिए, मैंने सोचा चलो थोड़ी सफाई कर लेते हैं और गेट हमारा अब लगा है। इसके बाद मैं मोली को इसी पलंग पर सुलाने के लिए छोड़ दूँगी। ये देखिए, इस तरह से मिक्कू मिक्कू भी आया, कुछ कुछ ढूंढ रहा है कुतरने के लिए। देखिए, अब इसको कागज़ मिल जाएगा। मुझे लगा देखूँ तो सही ये क्या कागज़ खा रहा है, कोई काम का तो नहीं है। फिर मैंने देखा और इसने वापस से मेरे हाथ से छिना लिया और नीचे जाकर खाने लगा, क्योंकि ये इसका खाना है, एक्स्ट्रा टाइम का खाना। और खा पी के ये बैठ गया, देखो मिक्कू मस्त होके। और मोली अभी हड्डी चबाने में ही लगी हुई है। ये देखिए, अब इसके बाद ये दोनों आराम से सो जाएंगे, तब जाके मेरा काम ख़त्म होगा दोस्तों। तो देखिए इस तरह से रात को दो बजे शुरू हुआ था, ढाई बज गए, अब ये दोनों सो गए, अब मैं भी सोती हूँ। MollyMikku की तरफ से गुड नाइट दोस्तों, मेरी तरफ से भी good night. Okay, bye bye, thank you, thank you for watching.